तो फ्रेट्स लेल्कम टुमाइ चैनल ये देखो फ्रेट्स मैने ये स्वेटर बनाया है इस डीजैन में ये दिजैन देखलो। कितना अच्छा लग रहा है यह डिजाइन यह डिजाइन बनाना मैं सिखांगे आपको फ्रेटर तो आप लोग बनाई लेते होगे डिजाइन में बता देती हूं यह देखो सटर हाथ सटर है यह नीचे बॉर्डर बना है मैंने ऐसे और उपर बना के थोड़ा यहां पर मुड़ की घटाई की है तीन दो एक करके ऐसे घटाई की है मैंने और बीच में सेंटर में वीगला बनाने के लिए एक घटाते जाते हैं इसमें और यहां पर मुड़े बंद पीछे का मैंने सिंप बनाया है यह देखो पीच्छे बिल्कुल सिंपल बनाया है और आगे डिजाइन बनाया है यह मैंने सुई से बंद किया है यह ऐसे लगता है जैसे डबल बॉडर बना हुआ है बिल्कुल सुई से बंद कर देते तो बिल्कुल ऐसे लगता है डबल बॉडर बना हुआ मैंने कुछ पंद्रिका गया है कि ढालने के बार मैंने कि यह बेस बना लुग जैसे बडर बनाते हैं और यह बेस बनाने के लिए ऊलटा सीधा चार सलाहय कि निकाल ली है अब मैं दिखाते हूं आपको एक पंद दजाएंगे और देचे दागर ले जाएंगी अब ये जैसे दो पन्रह तो पंदोً प्रोकी में ul. या अधिन्हें आधि ये तीम हमें टश्म का आधि जो दो लूप बन गए। एक ही हुल मेंसे बनाना है दूसरा लूप भी। आप इसके बाद हम तीन फंदों को एक साथ घटाएंगे। तीन फंदों का एक फंदा बना देंगे। हैसे हमने सिंपल जैसे घटाते हैं। उल्टा अपने साइट धागा करके फिर उल्टा तीन फंदों का एक फंद आपने बना दिया है उसके बाद फिर हम धागा पीछे ले जाएंगे फिर हम वही लूप बनाएंगे आसे बहुत ही जी डिजाइन है और अच्छा दिखने वाला कर kayak दो लूप हम ऌ दो लूप कर दो लूप खर के लिया पूलं सेad हे फिर हम बना में हुआता है झाल झाल इसे हमारे फंदे ना घटेंगे और ना बढ़ेंगे अपने लास्ट में जो है हम दो ही फंदो का एक बनाएंगे क्योंकि वहां हमारा आगे लूप नहीं है इसलिए हम दो ही फंदो का एक बनाएंगे ऐसे बनके तयार होगा अब उल्टी स्लाई में हम पूरी उल्टी स्लाई निकालेंगे बहुत एजी डिजाइन है यह लूप बाले कंदे इनको भी हम बुल लेंगे ऐसे उल्टा ही उल्टा भुन लेंगे पुरा इसी तरह बनाते देञेंगे उल्टी स्लाई देखो हमने पूरी उल्टी निकाल ली है अब सिधी स्लाई में बी कुछ नहीं कर दा यह वाली सिधी स्लाइब पूरी ऐसे ही सीदी निकाल लेनी है और फिर उल्टी स्लाइब निकालने के बाद हम डिजाइन बनाएंगे स्लाइब में इसमें कुछ फिर निकालना है बहुत इजी है डिजाइन ही है पूरी स्लाइब हमारी सीदी निकाले है अब देखो करेंट्स यह हमने एक इसके डिजाइन बनाने के बाद एक उल्टी स्लाइब निकाली फिर एक उल्टी निकाली अब यह ऐसे बनके तैयार हो गया अब इसके बाद हम कैसे बनाएंगे मैं लिखाते हूं यह दो फंदों का एक करना है कि नारे वाले जो दो फंदे होते हैं उनको दो को एक करना है और यह बीच वाला फंदा है जो यह वाला फंदा यह वाला फंदे का पीच में हम ऐसे एक प्लूप पनाएंगे फिर ये दो बुनेंगे, फिर उसी गोरल में से एक लोग बनाएंगे, इस तरह है, और फिर तीन फंदे हम लटा दोगे, तीन फंदे का एक फंदा कर दोगे, इस तरह ये डेजाइन बनाएंगे, फिर हम ये बीच में हमें ये रो देखनी है, ये रो हमारी बीच में होनी चाहिए, ये इस रो को देखते हुए, हम ऐसे बनाएंगे, ये हमारा एक टूपर इस ताएगा, तो ये तीन फंदे का एक फंदा, इसी तरह ये पूरा डिजाइन बनाना है, बहुत ही सिंपल है, बहुत अच्छा दिखते है, देखो फ्राइंट्स ये ऐसे बनता हुए चला जाए है, अब उल्टी स्लाइ हमको फूरी उल्टी लिकाल लें है, देखो फ्राइंट्स ऐसे ही ये बनते तैयार हो जाए है, ये डिजाइन बहुत ही अच्छा दिखता है, इसमें ये वही डिजाइन डला हुआ है, इसमें पूरा श्वाटर मैंने बना है, बहुत ही सुन्दर दिखाई देता है, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरी चैनल को सस्क्राइब करें, जाज ज़्यादा से अर करें, बैल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरी नॉटिफिकेशन आपको मिलती रहे, और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरी ड